भारत और चीन में तनाव है और इसी तनाव के बीच भारतीय सेना ने अब चीन को सबक सिखाने के लिए पूरा बंदोबस्त कर लिया है और अब शक्तिशाली टी-90 टैंक, जिसे भीष्म कहा जाता है, उसे हवाई जहाज के जरिए लद्दाख पहुंचा दिया गया है।
Delhi World Public School, India's number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
Bharat ने इस टी-90 टैंक की तैनाती कर एक तरीके से चीन को कड़ा संदेश दिया है कि अगर कुछ हरकत की तो करारा जवाब मिलेगा। टी सेवेंटी टू टैंकों का एक बेड़ा पहले से लद्दाख में तैनात है। इसके साथ ही हवा में दुश्मन के जहाजों को मार गिराने में समर्थ अत्याधुनिक एंटी एयरक्राफ्ट गन और सैनिकों का एक विशेष दस्ता भी लद्दाख पहुंच चुका है। हमें जानकारी जो प्राप्त हुई है उसके मुताबिक चंडीगढ़, श्रीनगर समेत देश के विभिन्न हिस्सों से वायुसेना सी सेवेंटी ग्लोब मास्टर और रूस निर्मित I L छिहत्तर जहाजों के जरिए टैंक, एंटी एयरक्राफ्ट गन समेत कई भारी हथियारों के अलावा सैनिकों के विशेष दस्तों को ले भेजा जा रहा है। वहीं लद्दाख में बीते एक सप्ताह के दौरान टी नाइन्टी टैंक भी पहुंचाए गए हैं। इसके साथ ही इन टैंकों को चुशूल और गलवान सेक्टर में तैनात कर दिया गया है। इस समय सेना की तीन आर्मर्ड रेजिमेंट लद्दाख में तैनात हैं। एक आर्मर्ड रेजिमेंट का दस्ता पहले से मौजूद था और अब तीन आर्मर्ड रेजिमेंट की तैनाती से हालात का अनुमान लगाया जा सकता है। दरअसल लद्दाख का अधिकांश इलाका पहाड़ी और दुर्गम है, लेकिन चुशूल और दमचौक जैसे कुछ समतल इलाके भी हैं जिनमें ये टैंक बहुत कारगर साबित होंगे। भीष्म टैंक की यदि हम बात करें तो ये दुनिया के सबसे अचूक टैंक में शुमार है। टी नाइन्टी टैंक शुरू में रूस से बनकर आए थे और उसके बाद में इनका उन्नत रूप तैयार किया गया था। ये टैंक एक मिनट में आठ गोले दागने में समर्थ हैं। साथ ही ये टैंक जैविक और रासायनिक हथियारों से आसानी से निपट सकता है। इसका आर्म प्रोटेक्शन दुनिया में सबसे बेहतरीन माना जाता है, जो मिसाइल हमला रोक सकता है। भीष्म टैंक 1000 हॉर्स पावर इंजन की क्षमता रखता है, जिसकी वजह से ये दिन और रात में लड़ सकता है। इसके साथ ही इसमें 6 किलोमीटर की दूरी तक मिसाइल लॉन्च करने की क्षमता है। ये दुनिया के सबसे हल्के टैंकों में शुमार है और इसका वजन सिर्फ 48 टन है, जिसकी वजह से इसकी रफ्तार की बात करें तो भीष्म टैंक बहत्तर किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ सकता है। दरअसल लद्दाख में समुद्र तल से करीब 12,000 से 14,000 फुट की ऊंचाई पर ही टैंक इस्तेमाल किए जाने की संभावना है, लेकिन भारतीय सेना पिछले कुछ वर्षों में युद्धाभ्यास के दौरान 18,000 फुट की ऊंचाई पर भी टैंक सफलतापूर्वक संचालित कर चुकी है। वहीं दूसरी ओर वर्ष उन्नीस सौ बासठ के बाद यह पहला अवसर है जब लद्दाख में टैंक और अन्य भारी साजो सामान को हवाई जहाज के जरिए पहुंचाया गया है। आपको बता दें कि वायुसेना ने उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के दौरान 30 लांसर के 6 ए एम एक्स हल्के टैंक पहुंचाए थे, उन्हें भी चुशूल में ही तैनात किया गया था और उसके बाद 1990 के दशक में I L छिहत्तर विमान के जरिए टी बहत्तर टैंक पहुंचाए गए थे।